filmy kisse by rakesh में आज 1964 की टॉप 10 हिंदी फिल्मों की बात करेंगे। 11 से 20 तक रही फिल्मों से जुड़ा एपिसोड आप देख चुके होंगे। हमारे जो दोस्त नहीं देख पाए, आई बटन पर लिंक क्लिक करके देख सकते हैं। अब टॉप 10 की बात करते हैं। दसवें नंबर पर थी फिल्म woh kaun thi। Manoj Kumar, Sadhana, Helen, Praveen Chaudhary, Prem Chopra, story screenplay Dhruba Chatterjee, dialogues Ehsan Rizvi, गीतकार राजा मेहंदी अली खान, संगीतकार मदन मोहन, निर्माता एन एन सिप्पी, निर्देशक raj khosla। फिल्म की फाइनल स्क्रिप्ट और मेकिंग में manoj kumar का बहुत बड़ा योगदान था। sadhana की खूबसूरती की बात करने की ज़रूरत ही नहीं, उनकी मौजूदगी में ही जादू था। सोने पे सुहागा फिल्म के ऐसे शानदार गाने गाने फिल्माने में raj khosla क्या कमाल करते थे वो आप सब जानते हैं। छोड़कर तेरे प्यार का दामन, टिकी रिकी टिकी रिकी टाकोरी, दोनों गाने manoj kumar और हेलन पर फिल्माए गए। शोख नज़र की बिजलियां पर्दे पर प्रवीण चौधरी गाती हैं। जो हमने दास्तां अपनी सुनाई आप क्यों रोए, नैना बरसे रिमझिम रिमझिम। इस गाने से जुड़ा एक इंटरेस्टिंग किस्सा आप इस वीडियो में देख सकते हैं। फिल्म का सबसे एवरग्रीन गाना है लग जा गले कि फिर ये हसीं रात हो ना हो। ये गाना फिल्म का हिस्सा कैसे बना उस पर आप ये वीडियो देख सकते हैं। sadhana को मिस्ट्री गर्ल भी कहा जाता है। ये woh kaun thi से ही शुरू हुआ। raj khosla ने sadhana के साथ सस्पेंस ट्रायोलॉजी बनाई, मतलब तीन फिल्में। ये पहली फिल्म थी, उसके बाद मेरा साया, फिर अनीता बनाई। woh kaun thi का जन्म कैसे हुआ, गुरुदत्त की इनकम्प्लीट फिल्म राज कैसे बन गई woh kaun thi, इस पर आप ये एपिसोड देख सकते हैं। इसका लिंक आई बटन में है। के एच कपाड़िया को Filmfare award for best cinematographer for black and white film इस फिल्म के लिए मिला। woh kaun thi का बजट था 45 लाख के करीब, नेट कलेक्शन 90 लाख, फिल्म हिट थी। नौवें नंबर पर थी film april fool. Biswajit, saira banu, Najima, गीतकार हसरत जयपुरी, शैलेंद्र, संगीतकार Shankar Jaikishan, story screenplay Subodh Mukherjee, dialogues Agha Jani Kashmiri, निर्माता निर्देशक सुबोध मुखर्जी। Biswajit हैंडसम लगे पर saira banu तो बहुत ही खूबसूरत लगी। उनकी खूबसूरती में उनकी सबसे अट्रैक्टिव बात थी उनकी इनोसेंस। ग्लैमरस लुक में, स्विमिंग कॉस्ट्यूम में भी उनकी मासूमियत बरकरार रही। फिल्म के गाने बहुत हिट थे। उनकी पहली नज़र क्या असर कर गई, मुझको क्या हो गया है खुदा जाने, आ गले लग जा, मेरे सपने मेरे अपने, मेरी मोहब्बत पाक मोहब्बत और जहां की खाक मोहब्बत, april fool बनाया तो उनको गुस्सा आया, तुझे प्यार करते हैं करते रहेंगे। फिल्म का बजट था 45 लाख के करीब, नेट कलेक्शन 95 लाख, फिल्म हिट थी।
आठवें नंबर पर थी फिल्म Zindagi, vyjayanthimala, rajendra kumar, rajkumar, Prithviraj Kapoor. गीतकार थे शैलेंद्र, हसरत जयपुरी, संगीतकार शंकर जयकिशन। जेमिनी स्टूडियोज के लिए इस फिल्म के लेखक, निर्माता, निर्देशक थे रामानंद सागर। फिल्म के फेमस गाने थे हम दिल का कंवल देंगे जिसको, होगा कोई एक हजारों में, घुंघरवा मोरा छम छम बाजे, पर्दे पर हेलन और महमूद गाते हैं, पहले मिले थे सपनों में और आज सामने पाया, हाय कुर्बान जाऊं, हमने जफाना सीखी उनको वफाना आई। फिल्म का बजट था 50 लाख के करीब, नेट कलेक्शन 1 करोड़, फिल्म हिट थी। सातवें नंबर पर थी फिल्म haqeeqat, balraj sahni, जयंत, dharmendra, विजय आनंद, संजय खान की ये पहली फिल्म थी। प्रिया राजवंश, प्रिया की भी ये पहली फिल्म थी। सुधीर, मैकमोहन और गायक भूपेंद्र ने भी एक्टिंग की थी। गीतकार कैफी आजमी, संगीतकार मदन मोहन, लेखक, निर्माता, निर्देशक थे चेतन आनंद। ये फिल्म एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फिल्म है। इस फिल्म के बारे में बताने लायक बहुत सी बातें हैं, इसलिए इस फिल्म से जुड़ा एक इंडिपेंडेंट एपिसोड जल्द ही आपको इस चैनल पर मिलेगा। 1965 में इस फिल्म को national film award for second best feature film हासिल हुआ। Art director M S Sathyu को Filmfare best art direction award मिला था। फिल्म के सदाबहार गाने हैं हो के मजबूर मुझे उसने भुलाया होगा, खेलो ना मेरे दिल से ओ मेरे साजना, जरा सी आहट होती है तो दिल सोचता है, मस्ती में छेड़ के तराना कोई दिल का, मैं ये सोचकर उसके दर से उठा था। और दिल को झंझोड़ देने वाला देशभक्ति का सबसे पॉपुलर सॉन्ग कर चले हम फिदा, जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। फिल्म का बजट था 60 लाख के करीब, नेट कलेक्शन 1 करोड़ 25 लाख, फिल्म हिट थी। छठे नंबर पर थी फिल्म kashmir ki kali, shammi kapoor, sharmila tagore, प्राण। शर्मिला की ये पहली हिंदी फिल्म थी। Story screenplay Ranjan Bose, dialogues Ramesh Pant, गीतकार एस एच बिहारी, संगीतकार ओ पी नैयर, निर्माता निर्देशक शक्ति सामंत। ये चांद सा रोशन चेहरा, इस गाने से जुड़ा फेमस किस्सा है कि shammi kapoor गाने के अंत में तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया बहुत बार रिपीट चाहते थे, पर ओपी नैयर ने इनकार कर दिया। रफ़ी साहब ने भी shammi kapoor की बात पर हामी भरी और ओपी नैयर को मनाया। फाइनली ओपी नैयर ने वही किया जो शम्मी चाहते थे। गाना देख लेने के बाद ओपी नैयर मान गए कि shammi kapoor कमाल सोचते हैं। तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, ये लाइन गाने के अंत में 5 बार रिपीट होती है। छठी बार बीच में ही shammi kapoor पानी में गिर जाते हैं। फिल्म के बाकी सुपरहिट गाने थे दीवाना हुआ बादल, सावन की घटा छाई, किसी ना किसी से कभी ना कभी कहीं ना कहीं दिल लगाना पड़ेगा। इशारों इशारों में दिल लेने वाले, सुभान अल्लाह हसी चेहरा ये मस्ताना अदाएँ, हाय रे हाय ये मेरे हाथ में तेरा हाथ, नए जज्बात मेरी जान बल्ले बल्ले, है दुनिया उसी की ज़माना उसी का, मोहब्बत में जो हो गया हो किसी का। गाने का फिल्मांकन बहुत ही कमाल है। फिल्म के सारे गाने बहुत ही कमाल बने हैं और फिल्माएं भी बहुत ही शानदार हैं। shammi kapoor तो वैसे ही वन मैन शो थे, उनका फ्रेम में होना ही कमाल होता था। बलमा खुली हवा में ये गाना सेंसर ने हटवा दिया था। ये भी कहा जाता है कि शक्ति सामंत ने खुद ही हटा दिया था। फिल्म का बजट था पैंसठ लाख के करीब, नेट कलेक्शन एक करोड़ तीस लाख, फिल्म हिट थी। पांचवें नंबर पर थी फिल्म rajkumar, shammi kapoor, sadhana, पृथ्वीराज कपूर। निर्माता थे जी एन वेलुमनी, निर्देशक K Shankar. Story Manmohan Desai, additional story writer A L Narayanan, screenplay dialogues Ramanand Sagar, dialogue director Sudarshan Babbar, गीतकार शैलेंद्र हसरत जयपुरी, संगीतकार शंकर जयकिशन। मनमोहन देसाई ने कहा था कि जब रामानंद सागर फिल्म से जुड़े तो उन्होंने सारी कहानी ही बदल दी थी और चाहते थे कि पर्दे पर स्टोरी राइटर में उनका नाम आए। प्रोड्यूसर ने रामानंद सागर के हिसाब से कहानी चेंज तो कर दी, पर पर्दे पर स्टोरी राइटर का क्रेडिट मनमोहन देसाई को ही दिया और पेमेंट भी मनमोहन देसाई को ही दी। Film typical shammi kapoor musical entertainer थी। sadhana के साथ उनकी जोड़ी पर्दे पर छा गई। हर गाना हिट था। जाने वालों जरा होशियार, यहाँ के हम हैं rajkumar, वो देखो मुझसे रूठ कर मेरी जान जा रही है, इस रंग बदलती दुनिया में इंसान की नीयत ठीक नहीं, तुमने पुकारा और हम चले आए, दिल हथेली पर ले आए, दिल रुबा दिल पे तू ये सितम किए जा, आजा आई बहार। फिल्म का बजट था पचहत्तर लाख के करीब, नेट कलेक्शन एक करोड़ पचास लाख, फिल्म हिट थी। चौथे नंबर पर थी film Ziddi, asha parekh, Joy Mukherjee, Mahmood, Shobha Khote, story screenplay Sachin Bhowmik, dialogues Agajani Kashmiri, गीतकार हसरत जयपुरी, संगीतकार एस डी बर्मन, निर्माता निर्देशक प्रमोद चक्रवर्ती। फिल्म की सबसे बड़ी अट्रैक्शन थी खूबसूरत asha parekh और डैशिंग joy mukherjee की जोड़ी, महमूद और शोभा खोटे की केमिस्ट्री, सोने पे सुहागा एस डी बर्मन की बनाई एनर्जेटिक धुनें। फिल्म के एवरग्रीन गाने थे तेरी सूरत से नहीं मिलती किसी की सूरत, हम जहां में तेरी तस्वीर लिए फिरते हैं, प्यार की मंजिल मस्त सफर, तुम हो हसी हम हैं जवां, जानू क्या मेरा दिल अब कहाँ खो गया, चंपा कली देखो झुक ही गई रे, जादू किया मेरे प्यार ने, रात का समा झूमे चंद्रमा, ये मेरी जिंदगी एक पागल हवा, बहुत ही ज़बरदस्त गाना है। फिल्म में एक ख़ास मौके पर यह गाना चलता है। और दो गाने महमूद और मन्ना डे का बेहतरीन कॉम्बिनेशन, प्यार की आग में तन बदन जल गया, मैं तेरे प्यार में क्या क्या ना बना दिल भर, पर्दे पर शोभा खोटे भी गाती हैं। मन्ना डे के साथ चुलबुले अंदाज में गाया था गीता दत्त ने। फिल्म का बजट था पचहत्तर लाख के करीब, नेट कलेक्शन एक करोड़ पचहत्तर लाख, फिल्म सुपरहिट थी। तीसरे नंबर पर थी film Dosti, Sudhir Kumar Sawant, Sushil Kumar Somaiya, supporting role में संजय खान भी थे। Story idea Ban Bhatt, screen play dialogues Govind Moonis, गीतकार मजरूह सुल्तानपुरी, संगीतकार लक्ष्मीकांत प्यारेलाल, निर्माता ताराचंद बड़जातिया, निर्देशक सत्यन बोस। दोस्ती 1959 की बंगाली फिल्म लालू भूलू की रीमेक थी। फिल्म के मेन एक्टर्स और फिल्म बनने की कहानी से जुड़ा ये एपिसोड आप देख सकते हैं, लिंक आई बटन में है। फिल्म एक साथ 90 प्रिंट्स के साथ रिलीज की गई, जो उस दौर में बहुत बड़ी बात थी। फिल्म को हिट कराने में असली काम फिल्म के गानों ने ही किया था। फिल्म के गानों में और बैकग्राउंड म्यूजिक में जहां कहीं भी माउथ ऑर्गन इस्तेमाल हुआ है, वो सब आर डी बर्मन ने बजाया है। लक्ष्मीकांत प्यारेलाल और आर डी बर्मन की दोस्ती पर आप ये एपिसोड देख सकते हैं। दोस्ती के गाने थे, चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे, मेरा तो जो भी कदम है वो तेरी राह में है, मेरी दोस्ती मेरा प्यार, राही मनवा दुख की चिंता क्यों सताती है, दुख तो अपना साथी है, जाने वालों जरा मुड़ के देखो मुझे, एक इंसान हूँ मैं भी तुम्हारी तरह। पांच गाने रफ़ी साहब सोलो थे, एक गाना लता जी ने गाया था, देखो जी किरण सी लहराई, आई रे आई रे हंसी आई। दोस्ती को फिल्म फेयर अवार्ड्स में सात नॉमिनेशंस मिले और छह अवार्ड्स फिल्म की झोली में आए। Best film, best story, best dialogues, best lyrics चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे। इसी गाने के लिए रफ़ी साहब को बेस्ट प्लेबैक सिंगर अवार्ड मिला और बेस्ट म्यूजिक लक्ष्मीकांत प्यारेलाल। फिल्म का बजट था 90 लाख के करीब, नेट कलेक्शन 2 करोड़, फिल्म सुपरहिट थी। दूसरे नंबर पर थी film ayee milan ki bela, rajendra kumar, saira banu, dharmendra, Madanpuri, Shashikala. Story screen play Sachin Bhowmik, dialogues Sarshar Sailani, गीतकार हसरत जयपुरी शैलेंद्र, संगीतकार शंकर जयकिशन, निर्माता जे ओम प्रकाश, निर्देशक मोहन कुमार। dharmendra का रोल थोड़ा ग्रे शेड का था, कहानी के अंत में सब ठीक हो जाता है। dharmendra को इस फिल्म से बहुत फायदा हुआ था, उनकी फैन फॉलोइंग इस फिल्म से बहुत बढ़ी। dharmendra की डोमिनेटिंग पर्सनैलिटी और खूबसूरती की वजह से बहुत से दर्शक ये सोच रहे थे कि saira banu की जोड़ी dharmendra के साथ बन जाती तो भी अच्छा था। saira banu की खूबसूरती के बारे में कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं।
rajendra kumar को इस फिल्म के लिए बेस्ट एक्टर का नॉमिनेशन मिला था। अवार्ड आप जानते हैं दिलीप कुमार को लीडर के लिए मिला था। आई मिलन की बेला के एवरग्रीन गाने हैं आहा आई मिलन की बेला, तुम कमसिन हो नादां हो, फीमेल वर्जन भी है, मैं कमसिन हूँ नादां हूँ, ओ सनम तेरे हो गए हम, मैं प्यार का दीवाना, तुमको हमारी उम्र लग जाए, प्यार आंखों से जताया तो बुरा मान गए। फिल्म का बजट था एक करोड़ के करीब, नेट कलेक्शन दो करोड़ पच्चीस लाख। फिल्म सुपरहिट थी। 1964 की फिल्मों में पहले नंबर पर थी Sangam, Raj Kapoor, Rajendra Kumar, Vyjayanthimala. Story, screenplay, dialogues Inder Raj Anand. गीतकार शैलेंद्र, हसरत जयपुरी, संगीतकार शंकर जयकिशन, निर्माता निर्देशक एडिटर raj kapoor. संगम बनाने का ख्याल raj kapoor को बहुत साल पहले आया था, फिर इतने साल क्यों लगे उस पर आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसका लिंक आई बटन में है। संगम आर के बैनर की पहली रंगीन फिल्म थी। संगम पहली फिल्म थी जिसकी इतनी ज़्यादा शूटिंग इंडिया से बाहर हुई। संगम पहली हिंदी फिल्म थी जिसकी लंबाई तीन घंटे अट्ठावन मिनट थी। इसके दो इंटरवल थे। raj kapoor ने vyjayanthimala को कहानी सुनाई और कहा, तुम राधा बनोगी। vyjayanthimala के जवाब का इंतजार करते हुए raj kapoor ने उन्हें टेलीग्राम भेजा। लिखा था, बोल राधा बोल, संगम होगा कि नहीं? vyjayanthimala ने जवाब में टेलीग्राम भेजा, होगा होगा होगा। यहीं से raj kapoor को गाने का आइडिया आया। ये मेरा प्रेम पत्र गाना raj kapoor ने परमिशन लेकर गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्टेड एरिया में दिल्ली में शूट किया था। बहुत पहले एक बार जयकिशन और हसरत जयपुरी की किसी बात पर अनबन हो गई। हसरत ने जयकिशन को चिट्ठी लिखी और लिखा था, ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर तुम नाराज ना होना। वो बात इस फिल्म का गाना बनाने में काम आई। हर दिल जो प्यार करेगा, रफ़ी लता मुकेश ने गाना था, पर उन दिनों लता जी और रफ़ी साहब की अनबन चल रही थी तो महेंद्र कपूर से गवाया गया। संगम ने भारतीय सिनेमा का लेवल और ऊपर पहुंचा दिया था। Soviet Union, Turkey, Bulgaria, Greece, Hungary, हर जगह फिल्म बेहद पॉपुलर और सफल हुई। एज लीडिंग स्टार ये फिल्म raj kapoor की आखिरी बड़ी हिट थी। इस फिल्म के प्रीमियर पर raj kapoor और इंदर राज आनंद के बीच किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया। इंदर राज आनंद ने raj kapoor पर हाथ उठा दिया था। raj kapoor और उसकी टीम ने इंदर राज आनंद का बायकॉट कर दिया था कि उनकी लिखी कोई फिल्म हम नहीं बनाएंगे। इस कारण इंदर राज आनंद के हाथ से 18 फिल्में निकल गईं। उन्हें हार्ट अटैक आ गया। raj kapoor को अंदाज़ा नहीं था कि बात यहां तक पहुंच जाएगी। उसके बाद raj kapoor इंदर राज आनंद के पास गए और उनसे माफ़ी मांगी। vyjayanthimala खूबसूरत तो थी ही, पर raj kapoor ने उनकी हिंदुस्तानी ब्यूटी का ग्रेस मेंटेन करते हुए उन्हें बहुत ही ग्लैमरस अंदाज में पेश किया। कुछ गानों की बात हो चुकी है, बाकी शानदार गाने हैं ओ महबूबा ओ महबूबा, मैं क्या करूं राम, मुझे बुढ़ा मिल गया। ओ मेरे सनम, ओ मेरे सनम, दोस्त दोस्त ना रहा, प्यार प्यार ना रहा। फिल्म को 11 नॉमिनेशंस मिले, चार अवार्ड हासिल हुए। raj kapoor को बेस्ट डायरेक्टर फिल्मफेयर अवार्ड मिला, vyjayanthimala को बेस्ट एक्ट्रेस फिल्मफेयर अवार्ड मिला, बेस्ट एडिटिंग और बेस्ट साउंड का अवार्ड भी संगम को मिला। फिल्म का बजट था एक करोड़ साठ लाख के करीब, नेट कलेक्शन चार crore, film all time blockbuster है। 1964 की टॉप 10 पर नजर डालें तो shammi kapoor और rajendra kumar का ही जमाना चल रहा था। Solo lead star shammi kapoor थे। उनकी दो फिल्में थीं, दोनों में कोई सबॉर्डिनेट हीरो नहीं था। rajendra kumar टॉप की दो फिल्मों में थे, टोटल 10 में तीन फिल्मों में थे। हर फिल्म में कोई दूसरा हीरो भी जरूर था। rajendra kumar shammi kapoor के साथ उनके जूनियर joy mukherjee, Biswajit, manoj kumar सब टॉप 10 की फिल्मों का हिस्सा थे। दो फिल्मों में dharmendra भी थे, पर सोलो लीड कोई नहीं थी। सीनियर फीमेल स्टार vyjayanthimala दो फिल्मों में थीं। उनकी जूनियर खूबसूरत अभिनेत्रियों में से sadhana और saira banu दो दो फिल्मों में थीं, एक में asha parekh थीं। शर्मिला ने हिंदी फिल्मों में करियर शुरू ही किया था। टॉप संगीतकार बिना किसी शक के शंकर जयकिशन ही थे। टॉप 10 में पांच फिल्में उनकी थीं, दो मदन मोहन की। टॉप गीतकार हसरत जयपुरी छह फिल्में, शैलेंद्र पांच फिल्में। इसके साथ ही 1964 की टॉप 10 हिंदी फिल्मों का ये एपिसोड यहीं पूरा होता है। एपिसोड कैसा लगा कमेंट कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.